Hello everyone, welcome back to my channel. Much awaited Mahindra XUV400 electric SUV has been launched in India today. तो आपके मन में काफ़ी सारे डाउट्स होंगे, तो इस वीडियो के थ्रू वो सब क्लियर हो जाएंगे। काफ़ी सारी डिटेल्स मैं आपको इस दो तीन मिनट के अंदर दे दूंगा इस कार के बारे में, एंड थोड़ा बहुत कंपैरिजन भी बता दूंगा Tata nexon EV Max के साथ में। तो इसका जो प्राइस है वो रिवील कर दिया गया है, वो भी आपको इस वीडियो में बता दूंगा। एंड जो इसका प्राइस है वो अभी सिर्फ स्टार्टिंग फाइव थाउजेंड बुकिंग्स के लिए है। तो अगर आप लेना चाह रहे हैं तो अभी बुक कर लीजिए, because five thousand booking के बाद फिर ये प्राइस चेंज हो सकते हैं। आप जानते ही हैं महिंद्रा की strategy. X U V seven double double O में भी ऐसी हुआ था, स्कॉर्पियो एन में भी ऐसी हुआ था। तो इस कार के बारे में मैं आपको बताता हूँ। Make sure to subscribe my channel अगर आप मेरे चैनल पर नए तो, एंड उसके बाद please press the bell icon. तो X U V four double O में आपको दो वेरिएंट्स मिलने वाले हैं, ई सी वेरिएंट, ई सी इसको बेस वेरिएंट मान लीजिए, एंड ई एल वेरिएंट ये टॉप वेरिएंट मान लीजिए। तो ई सी वेरिएंट में आपको thirty four point five kilo watt hour की बैटरी पैक मिलेगी, जो कि three seventy five kilometre range आपको प्रोवाइड करेगी। एंड जो टॉप वेरिएंट है ई एल वेरिएंट, वो आपको thirty nine point four kilo watt hour battery pack के साथ फोर फिफ्टी सिक्स किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड करेगी। एंड इसमें पांच कलर्स भी रहेंगे, बट अगर आप ई सी वेरिएंट लेते हैं तो वो आपको डुअल टोन कलर उसमें नहीं मिलेगा, डुअल टोन कलर आपको ई एल वेरिएंट की लाइनअप में मिलेगा। एंड अब बात करते हैं Mahindra X U V four double O की प्राइस के बारे में। तो Mahindra X U V four double O में आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे, जिसकी मैंने बताया। Base variant E C variant three point three kilo watt charger के साथ अगर आप लेते हैं तो सिक्सटीन लाख एक्स शोरूम पड़ेगी आपको। एंड सेम वेरिएंट आप seven point two kilo watt charger का बस डिफरेंस है, उसके साथ लेंगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, जो कि sixteen point four nine lakh आपको पड़ेगी। And top of the line X U V four double O E L variant लेते हैं आप तो ये आपको नाइनटीन लाख एक्स शोरूम पड़ेगी। एंड ये standard seven point two kilo watt charger के साथ ही आता है। तो ये दो वेरिएंट है, एक है सिक्सटीन लाख का स्टार्ट होता है, एंड अगर आप उसमें सेवन पॉइंट टू किलो वाट का चार्जर लेते हैं तो sixteen point five lakh, fifty thousand extra pay करना पड़ेगा। या फिर आप ई एल वेरिएंट लेंगे तो आपको उसमें सेवन पॉइंट टू किलो वाट का स्टैंडर्ड चार्जर मिलेगा ही, बट वो नाइनटीन लाख की आपको पड़ेगी एक्स शोरूम। एंड ये बुकिंग सिर्फ स्टार्टिंग फाइव थाउजेंड बुकिंग्स के लिए है, ठीक है। And X U V three double O के ऊपर ये बेस्ड है, काफ़ी सारे सिमिलैरिटीज़ आपको देखेंगे, बट जो सबसे बड़ी कमी थी उसमें बूट स्पेस की थी X U V three double O की। एंड इसका इंटीरियर भी उतना मतलब आउटडेटेड लगता था, बट वैसे ही अभी भी दिखता है X U V four double O में, उतना कोई डिफरेंस नहीं है इंटीरियर में। बाकी जो इसकी लेंथ है वो अप टू फोर पॉइंट थ्री metre कर दी गई है एंड ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड मिलीमीटर का व्हील बेस बढ़ा दिया गया है। एंड जो इसका बूट स्पेस है, जो सबसे मेन चीज़ है, वो है थ्री सिक्सटी एट लीटर्स का। Three sixty eight litres boot space, मतलब आ, मेरे ख्याल से पहले ढाई सौ लीटर्स करीब का बूट स्पेस आता था। अगर आप कॉम्पैक्ट एसयूवी ले रहे हैं तो उतना काफ़ी नहीं था, बट अब थ्री सिक्सटी एट लीटर्स का बूट स्पेस मिलेगा, because length भी बढ़ गई है कार की।
एंड अब बात करते हैं इसमें फीचर्स की, तो आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन मिलेगा, infotainment system with Mahindra's Adrenox X software and auto and Apple CarPlay तो मिलेगा ही। ड्राइविंग मोड्स इसमें नए हैं, वो है fun, fast, fearless. Fun means economy, fast means city mode and fearless means sports, जो कि जूम मोड भी बोल सकते हो फियरलेस को। तो नेमिंग काफ़ी अच्छी की गई है। अदर फीचर्स जो है single pane sunroof, keyless entry, auto updates, power mirrors and climate controls with safety equipment to include a total of six airbags on the top spectrum mean means E L variant में आपको सिक्स एयरबैग्स मिलेंगे। डिस्क ब्रेक्स चारों में, E S C means electronic stability control and ISOFIX style seat mounts. अब मैं थोड़ा सा नेक्सॉन के साथ इसको कंपेयर करके बता देता हूँ। महिंद्रा क्लेम करती है कि ये zero to hundred eight point three seconds में कर सकती है sprint, while Nexon EV Max जो आती है वो अंडर नाइन सेकेंड्स कंपनी क्लेम करती है। Eight point nine seconds, eight point eight second या नाइन सेकेंड्स ऐसा कुछ, और रन आप उसके स्पोर्ट्स मोड में लगा करोगे तो हो जाएगा। एंड रेंज की बात करूँ तो फोर थर्टी सेवन किलोमीटर की रेंज कंपनी क्लेम करती है नेक्सॉन ईवी मैक्स की, बट 456 किलोमीटर की XUV400 करती है। नेक्सॉन ईवी मैक्स में आपको 40.5 किलोवाट आवर की बैटरी पैक मिलती है, जो कि आपको 437 किलोमीटर की रेंज दे सकती है। वाइल आपकी जो XUV400 है उसमें बैटरी पैक 39.4 किलोवाट आवर का है, बट फिर भी आपको रेंज 456 किलोमीटर दे रही है, मतलब 20 किलोमीटर एक्स्ट्रा मिल रही है, अ, जैसे कि सर्टिफाइड है। एंड प्राइस भी लगभग सेम है दोनों का। एंड नेक्सॉन ईवी मैक्स में आपको 143 पी एस मिलता है पावर एंड 250 एन एम का maximum torque. And Mahindra XUV400 में आपको 150 P S means seven P S ज़्यादा मिलता है एंड 310 एन एम का टॉर्क मीन्स 60 एन एम टॉर्क ज़्यादा मिलता है आपको। तो ये मेन मेन चीज़ हो गए, बाकी चीज़ तो आप जानते ही होंगे। वारंटी के बारे में बता दूँ दोनों के बीच में, तो बैटरी एंड मोटर में आपको एट ईयर्स की वारंटी मिलेगी या एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर तक। एंड नेक्सॉन ईवी मैक्स में आपको एट ईयर्स या एक लाख साठ हज़ार दोनों का सेम है। एंड व्हीकल के बारे में बात करूँ तो थ्री ईयर्स और unlimited kilometre Mahindra XUV400 में, नेक्सॉन ईवी मैक्स में थ्री ईयर्स और one lakh twenty five thousand kilometres. So guys I think end करना चाहिए इस वीडियो को यहीं पे। Thank you so much for watching, bye bye. कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लीजिएगा।